Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan geography की अपनी पूरी सीरीज़ कंप्लीट हो चुकी है, केवल एक पार्ट बचा हुआ है, वो है पॉपुलेशन सेंसस बेसिस। तो सेंसस क्या है, अभी 2011 के डेटा अवेलेबल है। तो 2011 के डेटा पे अगर अपन बनाएं तो थोड़ा सा ये है कि बना तो मैं दूंगा क्योंकि केवल डेटा ही रिप्लेस करना होगा। जो न्यू कमिंग जो सेंसस होगी 2021 2020 में अप्रैल में शुरू होने वाली थी, बट कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक की वजह से नहीं हो पाई, तो वो 2021 तक स्टार्ट होने के चांसेस हैं। वैक्सीन भी प्रोबेबली इस साल के अंत तक आ जाना चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग अपन देखेंगे। तो वैसे ऑलमोस्ट पूरी Rajasthan Geography की सीरीज़ कंप्लीट है, और अगर आप अब अनअवेयर हैं उस सीरीज़ से लेके तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक भी शेयर किया है Rajasthan Geography की, ठीक है। आज अपन उसी प्लेलिस्ट के बेसिस पे और जो भी एग्ज़ाम्स राजस्थान में होती हैं from RAS to all exams, जहाँ पर Rajasthan Geography में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को पिक किया है मैंने, और आपको एक इंटरवल चाहे दो दिन एक दिन या फिर रेगुलर बेसिस पे 10-10 क्वेश्चंस मिल जाएंगे विद वेरी क्लियर एक्सप्लेनेशन, ठीक है। ये वीडियोस मैं रेगुलर डालूंगा, 10 क्वेश्चन डेली के डिस्कस करेंगे तो बर्डन भी अपना रिड्यूस होता जाएगा। ये राजस्थान में होने वाली सारी एग्जाम्स के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट क्वेश्चन देखो, बेसिक क्वेश्चन पहले पिक किए हैं तो हो सकता है आपको थोड़ा लाइट लगे, पर धीरे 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 जो टफनेस है क्वेश्चंस की वो मैं बढ़ा रहा हूँ, ओके, समझ जाओगे आप। Rajasthan is located in which direction in reference of India? अगर इंडिया के रेफरेंस में देखा जाए तो राजस्थान कौन सी दिशा में लोकेटेड है? Option 1 north east, option B north west, central India या फिर नॉर्थ इंडिया। सोचिए अच्छे से। I hope आपने अपना सही आंसर चूज कर लिया होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाता है? North western direction. देखिए यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन पे मैप है। इंडिया को अगर आप इस तरीके से आप डिवाइड करोगे तो ये पोर्शन हो गया नॉर्थ, ये हो गया south, this is east, this is west. तो इस तरीके से राजस्थान कौन से पोर्शन में आ रहा है? नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आंसर अपना हो गया B. Second question, consider the following statements about Vindhyachal mountain series. Vindhyachal mountain series के बारे में इन स्टेटमेंट्स के ऊपर आप सोचो, आंसर देना है। पहला, ये अभी प्रेजेंट कंडीशन में देखा जाए तो यूथ स्टेज में है, मतलब अभी नई नई बनी हुई है। यूथ स्टेज मतलब कि अभी शुरुआती टाइम चल रहा है। दूसरा, it starts from Chittorgarh of Rajasthan to Sasaram Bihar, मतलब इसका जो स्प्रेड है ये राजस्थान के चित्तौड़गढ़ से सासाराम बिहार तक है पूरा। तो अपने को यहाँ पर करेक्ट आंसर देखना है, करेक्ट स्टेटमेंट्स कौन से हैं या स्टेटमेंट कौन सा है वो बताइए। फर्स्ट स्टेटमेंट क्या आपको लगता है सही है?
जी नहीं, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। यूथ स्टेज का मतलब माउंटेन सीरीज बिल्डिंग प्रोसेस में है, जबकि ये किस फॉर्म में आ चुकी है, इरोड होते होते ओल्ड स्टेज में चल रही है, ठीक है, रैलिक फॉर्म में है, बचा हुआ रेजिडुअल फॉर्म में ये माउंटेन सीरीज है, इसकी हाइट बहुत कम हो चुकी है जस्ट बिकॉज ऑफ एरोजन, जैसे कि चंबल रिवर हो गई, या फिर आप देखोगे केन, बेतवा, या फिर सोम रिवर हो गई, इनके फ्लो की वजह से ये माउंटेन सीरीज क्या इरोड होती गई। दूसरा स्टेटमेंट है कि ये इसका स्प्रेड जो है वो राजस्थान के चित्तौड़गढ़ से सहसाराम बिहार तक है, क्या ऐसा ही है? जी बिल्कुल, दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। देखो आपको मैप पे मैं दिखाता हूँ, ये जो येलो वाला पोर्शन आप देख रहे हो जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये वाला पोर्शन, इस वाले रीजन का ये वाला पोर्शन, ये पूरा का पूरा विंध्याचल, विंध्याचल सीरीज है, ठीक है, माउंटेन सीरीज है। तो यहाँ पर चित्तौड़गढ़ से शुरू होकर के सहसाराम बिहार तक ये स्प्रेडेड है। आई होप आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाड़ौती का जो प्लेट्यू है, प्लेट्यू ऑफ हाड़ौती, ये किस फिजियोग्राफिक डिवीजन का पार्ट है अगर इंडिया की बात की जाए? क्या ये हिमालयन फिजियोग्राफिक रीजन का पार्ट है, या ग्रेट इंडियन डेजर्ट का पार्ट है, या डेक्कन प्लेट्यू का पार्ट है, या फिर वेस्टर्न घाट का पार्ट है? सोच के बताइए इसका आंसर। आई होप आपने सोच लिया होगा। ये आंसर, ये हो गया पार्ट किसका, डेक्कन प्लेट्यू का। अगर आप डेक्कन प्लेट्यू को देखोगे इंडिया में, तो इंडिया का मैप अगर अपन इसको एक्सटेंड करें राजस्थान वाले रीजन से यूं करके और थोड़ा लंबा, तो जो सदर्न पोर्शन जो है मैक्सिमम इंडिया का वो और राजस्थान के इस साउथ ईस्टर्न पोर्शन से आगे तक आता है। तो डेक्कन का ही पार्ट है मालवा और मालवा का ही पार्ट है हाड़ौती। तो इस तरीके से डेक्कन का पार्ट हो गया क्या, हाड़ौती प्लेट्यू। और फिजियोग्राफिक डिवीजन अपन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें तीन रीजन है मेनली, जिसमें western desert, great Indian desert या थार डेजर्ट जिसको बोला जाता है, दूसरा अरावली डेजर्ट, तीसरा फिर हो गया ईस्टर्न प्लेन, और फिर हो गया ईस्टर्न मोस्ट हाड़ौती रीजन। तो इस तरीके से राजस्थान को चार फिजियोग्राफिक डिवीजन्स में डिवाइड किया जा सकता है। ये प्लेट्यू है, ये प्लेन है, रिवर्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे बहुत फर्टाइल सॉइल मिलती है। और इस वाले रीजन में अरावली रीजन, अरावली रीजन में आपको इग्नस रॉक्स बहुत ज़्यादा मिलेंगी, मतलब मिनरल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे रिच जो रीजन है राजस्थान का वो ये वाला रीजन है जिसको मैं अरावली रीजन हाईलाइट कर रहा हूँ। और वेस्टर्न डेजर्ट रीजन इस वाले रीजन में अपन देखते हैं यहाँ। फोर्थ क्वेश्चन है, which among the following is are in Montreal's record of या फिर अंडर रामसर कन्वेंशन। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि रामसर कन्वेंशन किससे रिलेटेड है। देखो रामसर कन्वेंशन है वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इम्पोर्टेंस।
इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस की जो वेटलैंड्स हैं उस लिस्ट में आता है रामसर कन्वेंशन। ओके, दूसरी चीज मतलब, मतलब उससे रिलेटेड ये कन्वेंशन है जिसमें इंटरनेशनल जो भी बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशंस थे उन वो साथ में आए और उन्होंने फिर ये एक, एक फॉर्मूला स्टैब्लिश किया, क्योंकि वेटलैंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है डाइवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से। आप एडिटोरियल वाली लिस्ट में जाके देख सकते हो, वहाँ पे मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है, वेटलैंड डिटेल में बताया हुआ है, जो एडिटोरियल वाला सेगमेंट है इंग्लिश में वहाँ पे बताया हुआ है। तो चलिए वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि रामसर कन्वेंशन का जो मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड है उसमें राजस्थान का या फिर नीचे दिए हुए चार जो ऑप्शन इनमें से कौन सा अभी भी मेंशन्ड है? Chilka lake, Sambhar lake, Jaisamand lake, Keoladeo national park. बताओ इसका आंसर। देखो इसका आंसर है केवलादेव नेशनल पार्क। बेसिकली पहले चिल्का लेक और केवलादेव दोनों को पुट किया गया था मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड के अंदर। मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड कौन सा रिकॉर्ड होता है? इस रिकॉर्ड के अंतर्गत वो सारी वेटलैंड्स रखी जाती हैं। वेटलैंड का मतलब ऐसी ज़मीनें जहां पर ज़्यादा से ज़्यादा पानी छः फीट या छः, सॉरी, छः मीटर तक हाइट तक जा सकता है, इससे ज़्यादा ना जाए और पानी मतलब थोड़ा बहुत छिछला पानी बना रहे, ठीक है, ज़्यादा गहरा भी नहीं हो और ज़्यादा बिल्कुल पानी बिल्कुल सूखा भी नहीं हो, ठीक है। कहने का मतलब एक तरफ रिवर है, एक तरफ तो पूरी एक्वेटिक बॉडी है और दूसरी तरफ कौन सी है, लैंड बॉडी है। तो इनके बीच में ट्रांजिशनल जो जोन होता है, संक्रमण क्षेत्र जिसको हिंदी में बोलेंगे, वो जो होता है उसको बोल दिया जाता है क्या, वेटलैंड। ओके, तो केवलादेव नेशनल पार्क जो है वो अभी भी मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड में है। और मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड जो है वो किस लिए है कि ऐसी वेटलैंड्स जो अपनी आइडेंटिटी या तो खो चुकी हैं या उनको खतरा है कि आने वाले टाइम पे खो सकती हैं ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से, उन वेटलैंड्स को मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड में पुट किया जाता है। तो चिल्का लेक जो थी वो पहले थी पर ये निकल गई उस रिकॉर्ड से, क्योंकि चिल्का लेक की जो नीचे सिल्ट सैंड सिल्ट क्ले ये बैठ जाता है, सेडिमेंटेशन, उसको हटा दिया गया, या फिर और जो इश्यूज आ रहे थे जिसकी वजह से पोचिंग ज़्यादा हो रही थी या फिर किसी भी तरीके से वो वेटलैंड को थ्रेट था, उन चीज़ों को एड्रेस कर लिया गया। तो आज चिल्का लेक इस लिस्ट से वापस बाहर निकल गया है, जबकि केवलादेव नेशनल पार्क है वो अभी भी इस लिस्ट में इस रिकॉर्ड के अंडर आता है। इसका मतलब थ्रेट कंटिन्यू बना हुआ है केवलादेव नेशनल पार्क पे। Next question, Aravalli mountain series है, ये किस टाइप की माउंटेन सीरीज है? क्या ये ब्लॉक माउंटेन है, फोल्ड माउंटेन है, रेलिक माउंटेन है, या फिर ऑप्शन बी और सी दोनों टाइप इस पे सूट, सूट करते हैं? बताइए। सोच लिया होगा आपने सही आंसर इसका। देखो इसका राइट आंसर है डी। अरावली वर्ल्ड की ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन सीरीज है। एक चीज़ तो ये, ये मैंने अच्छे से बताई हुई है आपको।
ठीक है, ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन सीरीज है, ठीक है, नंबर वन। नंबर टू, ये ओल्डेस्ट है तो कोई ज़माने में ये प्री कैम्ब्रियन इरा की बनी हुई है, तो कोई ज़माने में हिमालयन, हिमालयन रेंज जो है आज उसके इक्विवेलेंट हाइट रही होगी, पर जैसे जैसे टाइम बीता, आज करोड़ों साल बीत चुके हैं, तो करोड़ों अरबों सालों के अंदर क्या हुआ, ये इरोड हो गई और आज रेलिक माउंटेन की फॉर्म में है। जैसे विंध्याचल है बूढ़ी अवस्था में, उसी तरीके से अरावली भी ओल्ड अवस्था में है। तो इसका मतलब ये दोनों एग्जाम्पल्स में सूट करती है, ये ध्यान रखना आपने को। Next question, which among the following is the highest peak between Himalayas and Nilgiri hills? अगर नॉर्थ में देखो तो हिमालयाज और साउथ में देखो तो नीलगिरी हिल्स। तो ये जो पीक्स के नाम यहाँ पे गिवन है, इनमें से सबसे ऊंची पीक कौन सी है? गुरु शिखर, अमरकंटक, महाबलेश्वर या फिर इनमें से कोई नहीं? आई होप आपने अपना आंसर सोच लिया होगा। इसका आंसर है गुरु शिखर। आप हिमालय से लेके नीलगिरी की डोडा बेटा, ठीक है, डोडा बेटा तक जाओगे तो वहाँ तक उसके बीच में जितना भी इंडिया का पूरा स्प्रेड है, उस पूरे स्प्रेड में सबसे ऊंची चोटी जो है, पर्वत चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। कहाँ पर है ये? माउंट आबू। डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? सिरोही, साउथ वेस्टर्न राजस्थान में आता है ये। ट्रॉपिक ऑफ, अब ये क्वेश्चन थोड़ा एनालिटिकल, आप समझने की कोशिश करना। अगर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर राजस्थान के सदर्न पार्ट से पास होता है, इसका मतलब बांसवाड़ा और डूंगरपुर से निकलती है, तो आप ये बताओ कि गंगानगर की कैसी क्लाइमेटिक कंडीशन अपन ऑब्जर्व कर सकते हैं। ठीक है, समझने की कोशिश करना, थोड़ा एनालिटिकल है कि राजस्थान का अगर आप मैप देखो तो राजस्थान के सदर्न दो डिस्ट्रिक्ट हैं, उनसे होती हुई ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर्क रेखा निकलती है यूँ, ठीक है, इधर बांसवाड़ा हो जाता है और इधर डूंगरपुर। तो आप ये बताओ कि राजस्थान का जो गंगानगर है, जो यहाँ पर आपको मैप आइडिया होना चाहिए इस चीज़ का, गंगानगर यहाँ पर है, तो इसकी कैसी क्लाइमेटिक कंडीशन होगी? क्या वो ट्रॉपिकल ह्यूमिड क्लाइमेटिक कंडीशन में होगा, या टेम्परेट क्लाइमेट कंडीशन में होगा, या पोलर क्लाइमेट कंडीशन में होगा, या सब ट्रॉपिकल क्लाइमेटिक कंडीशन में होगा? सोचो। अब यहाँ पर आपको कंफ्यूजन हो सकता है टेम्परेट और सब ट्रॉपिकल में, पर अपन राजस्थान की अगर प्रेवलेंस देखें और साथ में कर्क रेखा से या कैंसर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से इसकी डिस्टेंस देखी जाए, तो आप ज़्यादा रिलाई कर सकते हो किस पे? सब ट्रॉपिकल पे। कैसे? देखो, अगर ग्लोब को इस तरीके से अपन डिवाइड करें, ये ट्रॉपिक ऑफ इक्वेटर है। अब इक्वेटर से आप ऊपर की तरफ जितना जाओगे, जितना नीचे की तरफ जाओगे, वैसे वैसे क्या होता जाएगा, टेम्परेचर डाउन होता जाएगा। तो यहाँ से जैसे ही आप ऊपर जाओगे तो जो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ पे जो लैटिट्यूड है उसका नाम दिया हुआ है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, और वो पास होती है राजस्थान के सदर्न पार्ट से। तो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन तो साउथ में है साढ़े तेईस डिग्री, और साढ़े तेईस डिग्री ही ये नॉर्थ में है कैंसर। तो इन दोनों के बीच का जो पार्ट है उसको तो बोल देते हैं ट्रॉपिकल रीजन, ठीक है। और इससे जस्ट थोड़ा सा ऊपर जाओगे तो राजस्थान का जस्ट ऊपर जा ही तो रहे, थोड़ा सा ही ऊपर जा रहे हैं, तो इसलिए राजस्थान का मैक्सिमम रीजन कौन से पार्ट में आ जाता है, सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट, ठीक है। टेम्परेट दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, टेम्परेट के अंदर प्योर टेम्परेट का नहीं होता, एक तो होता है वार्म टेम्परेट, एक होता है, सॉरी कोल्ड टेम्परेट, ठीक है। तो वार्म टेम्परेट का थोड़ा इन्फ्लुएंस आता है, पर एक्यूरेसी पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर ऑप्शन देखें तो सब ट्रॉपिकल यहाँ पर आंसर चला जाएगा। Next question, consider following statements about river Chambal. Chambal river के बारे में स्टेटमेंट्स को देखो और आंसर देना है। पहला स्टेटमेंट है, it makes India's longest river boundary between state of states of Madhya Pradesh and Uttar Pradesh. Uttar Pradesh और मध्य प्रदेश के बीच में ये इंडिया की सबसे बड़ी रिवर बाउंड्री बनाती है, पहला स्टेटमेंट। सेकंड स्टेटमेंट, चंबल जो है वो अपनी बेडलैंड टोपोग्राफी के लिए फेमस है। तो अपने को क्या देखना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट, करेक्ट नहीं है ये, इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखना है। बताइए, आई होप आपने अपना आंसर सोच लिया होगा। देखो फर्स्ट, ये स्टेटमेंट यहां तक बिल्कुल सही है, पर एमपी और यूपी नहीं, यहां पर एमपी और राजस्थान है। राजस्थान और एमपी के बीच में लगभग 241 किलोमीटर लेंथ की ये बाउंड्री बनाती है, रिवराइन बाउंड्री, ठीक है, रिवर बाउंड्री, जो कि इंडिया में सबसे ज़्यादा है दो स्टेट्स के बीच में देखा जाए तो। दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, जिसको आपने बीहड़ नाम से सुना होगा या फिर रेवाइन भी बोल दिया जाता है, रेवाइन ऑफ चंबल, ठीक है। ये बेडलैंड टोपोग्राफी का एग्जाम्पल है, चंबल इसके लिए बहुत फेमस है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन ओनली। इनकरेक्ट देखना था, ये ध्यान रखना, आप गलत कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। यहाँ पे देखो आप, चंबल यहाँ से ओरिजिन हो रही है, फिर इसकी ये जो ट्रिब्यूटरीज हैं अपन इनके बारे में बात कर चुके हैं, काली सिंध, आहू, परवन, ये सारी नदियाँ, ठीक है। फिर इसके बाद में पार्वती ये ज्वाइन करते हुए फिर ये चंबल इस तरीके से बाउंड्री बनाती हुई जाती है। तो ये जो बाउंड्री है ना इधर वाली, ये बाउंड्री सबसे लंबी है इंडिया में अगर देखी जाए तो, किसी भी रिवर के द्वारा दो स्टेट्स में बनाई हुई है। Next question, which among the following are being identified as counter magnet cities? Counter magnet cities के तौर पे किन सिटीज़ को राजस्थान की को आइडेंटिफाई किया हुआ है? कोटा, जयपुर, अलवर, भरतपुर।
अपने को करेक्ट ऑप्शन देखना है यहाँ पे। करेक्ट ऑप्शन को आप देखो तो देखो पहला वन टू थ्री, क्या कोटा, जयपुर और अलवर तीनों है? देखो अलवर नहीं है तो ये गलत। एक तीन चार भरतपुर भी नहीं है। सभी, तो जब ये दोनों ही नहीं है तो सभी भी नहीं होगा, तो एक और दो ऑप्शन क्या है इसका answer? Kota and Jaipur counter magnet cities के तौर पे डेवलप हुई है, इनको आइडेंटिफाई किया हुआ है। क्यों? क्योंकि एनसीआर जो है नेशनल कैपिटल रीजन, वहाँ पर पॉपुलेशन प्रेशर बहुत ज़्यादा हो गया है, नेचुरल रिसोर्सेज कम है, तो इस वजह से इस नेचुरल रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करने के लिए और सस्टेनेबल जो एक ग्रोथ है उसको इंश्योर करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस पॉपुलेशन प्रेशर को डाइवर्ट करना पड़ेगा। तो राजस्थान की तरफ डाइवर्ट करने के लिए कोटा और जयपुर को आइडेंटिफाई किया गया है। इसमें क्या किया जाता है कि काउंटर मैग्नेट सिटी का मतलब क्या हो गया कि इन सिटीज़ में से जो एनसीआर की तरफ जो पॉपुलेशन जा रही है उनको अपनी तरफ खींचना, या फिर जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं या माइग्रेशन करके दिल्ली की तरफ जा रहे हैं उनको पहले ही रोक लो, तो जॉब प्रोवाइड करो, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ज़्यादा दो, फैसिलिटीज़ ज़्यादा से ज़्यादा दो, जिससे कि एनसीआर के अलावा ये दोनों सिटीज़ भी अट्रैक्टिव साबित हो सके माइग्रेंट जो लोग हैं उनके लिए। समझ गए होंगे आप माइग्रेंट का, काउंटर मैग्नेट का सिस्टम। फाइनल आज का क्वेश्चन है, if a latitude is passing through Rajasthan, अगर एक लैटिट्यूड राजस्थान के थ्रू पास हो रहा है तो दूसरे इनमें से कौन से स्टेट से वो पास होगा? क्या सिक्किम से होगा, तेलंगाना से होगा, जम्मू कश्मीर से होगा, या फिर हिमाचल प्रदेश से होगा? ऑप्शन को आराम से सोचिए, क्वेश्चन को देख लेना, लैटिट्यूड की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाता है, सिक्किम। देखो आप मैप देख लो यहाँ पे, अगर कोई भी लैटिट्यूड इस तरीके से पास हो रहा है तो सिक्किम से पास होने के चांसेस पूरे हैं, ठीक है। ऑप्शन को देखना है, जम्मू कश्मीर में से ऑप्शन ही नहीं बनता, हिमाचल प्रदेश में ऑप्शन ही नहीं सेट हो रहा, ठीक है। ऐसे ही आप तेलंगाना देखोगे तो ऑप्शन ही नहीं सेट हो रहा, केवल एक सिक्किम है उसके थ्रू वो लैटिट्यूड पास हो जाएगा जो लैटिट्यूड राजस्थान से पास होता है। तो इस तरीके से डेरिवेटिव क्वेश्चंस भी आते हैं, ये यूपीएससी का क्वेश्चन पिक किया है मैंने, ठीक है। तो चलिए आज के डिस्कशन में इतना ही है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। अगर कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन मैंने गलत बताया हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताओ, और आपने कितना स्कोर किया मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। Thank you.